नमस्कार, आप देख रहे हैं बीके भारत लाइव और हमारे साथ आज है maa ambe news से रवि। देखिए, आज अभी जो है वो चारों तरफ केवल सियासी बातें हो रही है, क्योंकि चुनाव हो चुके हैं और चुनाव में कई जो हॉट सीट है उस हॉट सीट को लेकर के लोगों में अलग-अलग धारणाएं हैं। देखिए, कहीं ना कहीं बात करें रवि तो ये हॉट सीट जो चुनाव हुआ है, अभी हम सिमरिया में खड़े हैं और सिमरिया में जो विधानसभा में जो सातों प्रखंड है, इस सातों प्रखंड में जहां एक और भाजपा अपनी दावे कर रही जीत की, वहीं जेएमएम भी जीत के दावे कर रही है। रवि, तो इसमें कौन से प्रखंड में किस तरह की दावे भाजपा की ओर से आपके कर रहे हैं? देखिए, एक बात मैं आपको बता दूं कि मैं आपको यह भी बताऊंगा कि सिमरिया विधानसभा से कौन जीत रहा है इस बार, इस बार का विजेता कौन है, मैं आपको इस वीडियो के अंत में बताऊंगा। रवि, तो आप बतलाए पहले कि भाजपा जो, जो, जो लिस्ट जारी किया है उस जारी में उसने कहा है कि मैं जीत रहा हूं, वो कैसे जीत रहे हैं, क्या कुछ आंकड़ा है?
जी। बड़ा दिलचस्प बात है अनुज जी, हम आपको बता दें कि जिस तरह से सिमरिया में कांटे की टक्कर है जेएमएम और भाजपा में, लेकिन सबसे ज़्यादा दिलचस्प बात यह है अनुज जी कि भाजपा के लोग और जेएमएम के लोग अपनी अपनी लिस्ट जारी कर दिए हैं विजय घोषणा की। उन्होंने लिस्ट ऐसे जारी की है कि लावा लौंग का मैं सबसे पहले बताने की कोशिश करूंगा। भाजपा के लोगों ने जो वोटिंग यहाँ पे परसेंटेज बताया है, कहीं ना कहीं छब्बीस हज़ार पाँच सौ वोट यहाँ कुल दिए गए हैं, जिसमें भाजपा को दस हज़ार और जेएमएम को तेरह हजार वोट यहाँ पे दिखाए गए हैं और अन्य को पैंतीस सौ वोट दिखाए गए हैं यहाँ पे। अनुज
देखिए, वहीं पे लवालंग की बात करें, जो जो जेएमएम ने जो लिस्ट जारी किया है, जो जीत के दावे कर रहे हैं, उनका कहना है कि 26,500 कुल मत हुए हैं, जिसमें भाजपा को 9,000 और झारखंड मुक्ति मोर्चा को 12,000, उसके बाद जेबी केसेस को 2,000, 2,000 और बीएसपी को मात्र इसमें उन्होंने दिखाया है 500 वोट।
हम्म, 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 जी जी जी, लावालौंग की ये बात जैसे जो अनुज जी ने बताया वो जेएमएम के लोगों ने वो डिसाइड किया है और मेरे पास जो लिस्ट है वो भाजपा के लोगों ने डिसाइड किया है।
ये लावालौंग की बात है।
सिमरिया की बात करें, जो सिमरिया विधानसभा भी है वहां के प्रखंड की बात करें हम, तो टोटल वोट जो वहां पे संतावन हजार तीन सौ छिहत्तर वोट वहां पे टोटल पड़े हैं, जिसमें भाजपा को पच्चीस हजार और जेएमएम को भी पच्चीस हजार और अन्य को सात हजार तीन सौ छिहत्तर वोट दिए गए हैं।
देखिए, वही बात करें अगर सिमरिया की, जो जेएमएम ने लिस्ट बनाया है, दावे कर रही है, उस दावे में संतावन हजार तीन सौ छिहत्तर कुल मत पड़े हैं, जिसमें बाईस हजार भाजपा को और वहीं जेएमएम को तीस हजार और जेबी केसस को पच्चीस सौ और बीएसपी को एक हजार।
जी। जी।
इस तरह से कुल मिलाकर यहाँ पे सिमरिया में बढ़त दिख रही है जेएमएम, जो जेएमएम के आंकड़े बता रहे हैं।
जी, अगली अगली प्रखंड की बात करेंगे हम सिमरिया विधानसभा के, तो पत्थलगड्डा है। पत्थलगड्डा में कुल वोट जो पड़े हैं सत्रह हजार दो सौ सतहत्तर, जिसमें भाजपा को भाजपा के लोगों ने बताया है कि नौ हजार वोट वहां मिले हैं, वहीं जेएमएम को सात हजार वोट और अन्य को बारह सौ सतहत्तर वोट दिखा रहे हैं।
देखिए, अगर अगर हम जेएमएम की बात करें कि जेएमएम ने जो पत्थलगड्डा का जो आंकड़ा सामने लाया है वो है सत्रह हजार दो सौ सत्तर वोट पड़े हैं कुल, जिसमें नौ हजार भाजपा को और यहाँ पे झारखंड मुक्ति मोर्चा को कम दिखाया गया है। पत्थलगड्डा में सात हजार मत दिखाए गए हैं जो मिले हैं, और जेबीकेएसएस को एक हजार और बीएसपी को चार सौ। इस तरह से कुल मिलाकर यहाँ पे पत्थलगड्डा में जो झारखंड मुक्ति मोर्चा ने जो लिस्ट जारी किया है उसमें बढ़त यहाँ पे भाजपा की दिख रही है।
लेकिन अगली हम बात करेंगे अगली प्रखंड के गिद्धौर की, जो भाजपा की लिस्टिंग के द्वारा बताया जा रहा है उन्नीस हजार आठ सौ पाँच टोटल वोट यहाँ पे है और भाजपा के यहाँ पे वोट मिले हैं दस हजार और जेएमएम को मिला है सात हजार और अन्य को मिला है अट्ठाईस सौ पाँच वोट मिले हैं।
जी, तो वही बात करें अगर जेएमएम ने जो लिस्ट जारी किया है उसकी बात करें तो गिद्धौर में चौदह हजार आठ सौ आठ कुल मत पड़े हैं, जिसमें सात हजार भाजपा को और ग्यारह हजार जेएमएम को दावा किया जा रहा है कि वोट मिला है, और जेबीकेएसएस को बारह सौ और बीएसपी को दो सौ, कुल मिलाकर यहाँ पे चौदह हजार आठ सौ आठ होते।
वहीं इटखोरी प्रखंड की हम बात करेंगे अनुज जी, तो इटखोरी प्रखंड में सैंतीस हजार एक सौ बाईस कुल वोटिंग हुए हैं, जिसमें भाजपा ने दिखा दिया है कि यहाँ बहुमत से भाजपा इक्कीस हजार वोट ला रही है और वहीं जेएमएम चौदह हजार वोट और कहीं ना कहीं आपको बता दें कि अन्य जो है इक्कीस सौ बाईस वोट ला रहे हैं।
तो वहीं जेएमएम ने जो लिस्ट जारी किया है उसकी बात करें सैंतीस हजार एक सौ बाईस में बाईस हजार भाजपा को, यहाँ आंकड़े लगभग लगभग दोनों के सामने आ रहे हैं, भाजपा को बाईस हजार और चौदह हजार जेएमएम को मत मिले हैं, और वहीं एक हजार जेबीकेएसएस को और चार सौ वोट बीएसपी को मिले हैं।
जी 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 जी।
कुल मिलाकर कह सकते हैं कि इटखोरी में बढ़त दिख रहा है भाजपा की।
देखिए मयूरहंड की बात करेंगे, जो भाजपा का गढ़ कहा जाता है, वो भाजपा के लोगों ने जो समीकरण यहाँ निकाला है इकतीस हजार पचास वोट यहाँ कुल पड़े हैं और बता दें कि अट्ठारह हजार भाजपा को वोट दिखाया जा रहा है और दस हजार जेएमएम को और अन्य को दिखाया जा रहा है इकतालीस सौ पचास वोट।
वहीं जेएमएम जो लिस्ट जारी किया है उसमें अट्ठारह हजार वोट भाजपा को और बारह हजार जेएमएम को, पांच सौ वोट जेबीकेएसएस को और चार सौ वोट बीएसपी को दिखाया जा रहा है।
जी जी जी
और इस तरह से मयूरहंड में अट्ठारह हजार बड़े अंक के साथ भाजपा सामने आई है, लेकिन बारह हजार वोट जो है वो जेएमएम को मिलता दिख रहा है।
जी जी। अगला अगला जो प्रखंड है टंडवा, जो कोल माइंस के नाम से भी जाना जाता है, वहां की बात करेंगे हम तो इक्के वहां अंठावन हजार छः सौ पचास कुल वोट पड़े हैं और इक्कीस हजार भाजपा दिखा रही है अपने मत में और अट्ठाईस हजार जेएमएम को दिखा रही है और अन्य को मिल रहा है नौ हजार छः सौ पचास। अनु
रवि ने ठीक कहा कि टंडवा से कुल जो जेएमएम ने लिस्ट जारी किया है उसमें अंठावन हजार छह सौ पचास मत पड़े हैं, जिसमें से इक्कीस हजार भाजपा को और इकतीस हजार वोट।
हम्म।
देखिए यहाँ पे नोट करने वाली बात है कि टंडवा से जो काफी बढ़त दिख रहा है, दस हजार वोटों का बढ़त दिख रहा है, इकतीस हजार वोट टंडवा से जेएमएम को पड़ा है, जो यहाँ पे बड़ी लीडिंग के दस हजार से जीत के दावे जो है जेएमएम कर रही है। और वहीं पे इस जगह पर एक और भी जो पार्टी है वो जेबीकेएसएस को चार हजार वोट दिखता मिलता दिख रहा है और बीएसपी को पंद्रह सौ।
जी।
तो कहीं ना कहीं कह सकते हैं कि टंडवा जो है वो एक सेंधमारी नजर आ रहा है कि भाजपा के जो गढ़ है वहां पे जेएमएम ने सेंधमारी किया है और इकतीस हजार मत दिखा रहे हैं।
जी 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 जी।
रवि
देखिए, हम अंत में अब बात करेंगे जो टोटल पे आता है अनुज जी, जो भाजपा को कुल वोट मिले हैं एक लाख चौदह हजार वोट मिले हैं। वहीं हम बात करें जेएमएम को तो एक लाख चार हजार, यानी मात्र दस हजार के फर्क से यहाँ भाजपा विजय होते नजर आ रही है भाजपा के लिस्ट से।
वहीं देखिए जेएमएम की लिस्ट के अनुसार टोटल दो लाख सैतालीस हजार सात सौ अस्सी जो काउंटिंग है वोट का, उसमें एक लाख आठ हजार भाजपा को, तो वहीं एक लाख सत्रह हजार जेएमएम को, बारह हजार दो सौ मत जेबीकेएसएस को और चार हजार चार सौ बीएसपी को।
हम्म। हम्म।
इस तरह से जो सामने आंकड़ा आ रहा है जेएमएम के द्वारा, वो आ रहा है कि जेएमएम यहाँ पे लगभग सात हजार मतों से जेएमएम सिमरिया विधानसभा में लीडिंग नजर आ रही है। रवि
जी, अब अब अनुज जी हम कुछ विशेष बात करेंगे। एक तरफ भाजपा दस हजार से अपने आप को विजय बता रही है, एक तरफ जेएमएम सात हजार वोट से विजय बता रही है, तो परसेंटेज वोट का तो लमसम यही रहने वाला है अनुज जी, जो सात हजार और दस हजार के बीच, मतलब पाँच से दस हजार के बीच में अंतराल में जो भी विजय हो, भाजपा हो या जेएमएम हो, ये तो निश्चित है। लेकिन एक तरफ भाजपा लिस्ट अपना जारी कर रही है कि मैं जीत रहा हूँ दस हजार से, जेएमएम लिस्ट जारी कर रही है कि सात हजार से मैं जीत रहा हूँ। लेकिन जिस तरह से हम बता दें कि तैंतालीस सीटों पर विधानसभा का चुनाव का पहला चरण में वोट हो चुका है और सिमरिया का जो दाव पेच है, लोगों की चाय पे चर्चा है, खत्म होने का नाम नहीं ले रही है और दिन पर दिन कयास बढ़ती जा रही है। भाजपा के लोग भाजपा की तरफ बता रहे हैं, जेएमएम के लोग जेएमएम की ओर बता रहे हैं। अनुज जी, मैं आपसे जानना चाहूंगा कि क्या सिमरिया का ये दाव पेच खत्म होगा, कौन किस तरफ पलड़ा भारी पड़ रहा है?
देखिए रवि, कहीं ना कहीं हमने कहा था कि अंत में विश्लेषण में हम लोग ये बताएंगे कि आखिर सिमरिया का बादशाह कौन होगा, सिमरिया का जीतेगा कौन, सिमरिया का विधायक अगला कौन होगा।
जी। जी। जी।
देखिए आमने सामने पूरी तरह से जहां एक तरफ Ujjwal Das सामने है भाजपा से, तो वहीं जेएमएम के Manoj Chandra.
रुक जाइए अनुज जी, थोड़ा सा हम उससे पहले हम व्यक्तिगत उनके बारे में जानना चाहेंगे, जिस तरह Ujjwal Das हैं, जिस तरह से Manoj Chandra, उसके बारे में आप थोड़ा दर्शकों को विशेष रूप से बता दें।
देखिए कहीं ना कहीं देखिए दोनों जो एक दोनों का पृष्ठभूमि जो है, Ujjwal Das की बात करें तो उनके पिताजी पूर्व यहाँ के विधायक रह चुके हैं, Manoj Chandra की बात करें तो उनके पिताजी भी पूर्व में विधायक रह चुके हैं।
जी।
पार्टी ने भी ऐसे लोगों को टिकट दिया जो आमने सामने दोनों है, दोनों का कद जो है।
जी जी जी।
अब बात करें एजुकेशन की तो Manoj Chandra का जो एजुकेशन है वो काफी बढ़िया है, तो Ujjwal Das का भी काफी बेहतर है।
जी।
अब ऐसे में लोग सब जो वोट दिया है लोगों ने, वो लोग लोग इसलिए वोट दिया है कि हमारा जो मत है हम ऐसे एक युवा को दे रहे हैं, एक सिमरिया का एक ऐसे विधायक को बनाना चाह रहे हैं जो युवा है। कहीं ना कहीं युवा पे भरोसा किया है, भाजपा पे भरोसा किया है, जेएमएम पे भरोसा किया है। देखिए ये तो चूंकि ये चुनाव है, हम भी ऐसा नहीं कर सकते हैं कि जीत किनकी होगी, लेकिन टक्कर कांटे की है।
बहुत बड़ी बात कही है अनुज जी, लेकिन एक सही बात एक सामने आ रही है। एक तरफ Ujjwal Das का भोलापन नजर आता है तो दूसरी तरफ Manoj Chandra लोकल नजर आते हैं। तो एक तरफ गिधौर और पत्थलगड्डा के लोग का एक दांगी जी का जो महतो का वोट होता है उसमें जो लोकल फॉर वोकल का नारा निकलता है वो मनोज चंद्रा की ओर दिखता है कि वो लोकल है और कहीं ना कहीं Ujjwal Das को बाहरी बताया जाता है। लेकिन एक तरफ जहां Ujjwal Das के भोलेपन की वजह से, उनकी समर्पण की वजह से जो पार्टी ने विश्वास जताया उनको टिकट देकर, और कहीं ना कहीं ये भी फैक्टर किया है अनुज जी।
देखिए, कहीं ना कहीं मनोज चंद्रा की बात करें तो मनोज चंद्रा एक ऐसे नेता के रूप में उभर कर आया, ऐसे युवा नेता जो हर समय टंडवा की बात करें, सिमरिया की बात करें, इटखोरी की बात करें तो हर मामले में वो हर समय तत्पर रहे हैं, जिससे लोगों के साथ एक कनेक्शन हुआ।
जी।
वही बात हम उज्जवल की करें तो उज्जवल भी एक ऐसा एक ऐसा युवा नेता के रूप में उभर कर आया जो लोगों लोगों तक जाके हर घर में हर कोई कार्यक्रम हो उसमें पहुंचने का प्रयास किया और जिस वजह से आज आमने सामने दोनों आ गए। देखिए, अब तो दिलचस्प ये होगा कि जहां एक ओर मनोज चंद्रा हैं एक युवा प्रत्याशी, वहीं Ujjwal Das भी युवा प्रत्याशी है, लेकिन सिमरिया की जनता को सेवा दो में से एक ही कर पाएंगे, चाहे वो उज्जवल करे या फिर मनोज चंद्रा करें।
जी जी जी। जी जी जी।
देखिए, इस दंगल में किन्हें लोगों ने अधिक पसंद किया है, किन्हें लोगों ने अधिक वोट दिया है, जिन्हें अधिक वोट दिया होगा वही आज सिमरिया पे राज करेंगे, सिमरिया के जनता के सुख दुख में शामिल होंगे।
जी जी, थोड़ा सा हम रोकने की कोशिश करेंगे। मैंने हम दोनों भाई ने बताया था कि अंत में हम आपको बताएंगे कि कौन जीतने वाला है, लेकिन मैं आपको बता दूं कि समीकरण जो भी हो, अब भाजपा और जेएमएम ने लिस्ट जारी कर दिया है, लेकिन हम एक क्लियर बात बता दें आपको हमारी ओर से कि जो भी विजय होंगे पाँच से दस हजार के अंतराल से होने वाले हैं और कहीं ना कहीं ये सिमरिया सबसे ज़्यादा कांटे की टक्कर में नजर आने वाला है। दो नवयुवक और दो बाजी, एक तरफ भाजपा एक तरफ जेएमएम, जो भी जीतेंगे वो तेईस तारीख को पता चलेगा। क्या अनुज जी?
देखिए, अब तो ये ये तो तेईस तारीख को क्लियर हो जाएगा कि मोदी का मैजिक चला यहाँ पर या फिर हेमंत पे विश्वास किया लोगों ने। देखिए, अब होता जो भी है, सिमरिया का भाग्य उनके हाथों में होगा, क्योंकि पांच साल वो यहाँ के विधायक होंगे, लोगों के लिए काम करेंगे, अच्छे करेंगे, बुरे करेंगे, जो भी करेंगे। लेकिन ये तय है कि सिमरिया में या फिर तो मनोज चंद्रा होगा या फिर उज्जवल।
या तो मैया मैया सम्मान योजना होगा या तो गोगो दीदी योजना। बने रहे ऐसे ही खबरों के लिए। मैं हूं रवि कुमार, साथ में अनुज पांडे। धन्यवाद।
धन्यवाद।